lalganj में रोजगार सेवकों ने बैठक आयोजित कर मानदेय से epf फंड में कटौती का पासबुक उपलब्ध कराने की मांग की। आज बुधवार को विकास खंड lalganj सभागार में ग्राम रोजगार सेवकों की एक बैठक आयोजित हुई, जिसमें ग्राम रोजगार सेवकों ने epf फंड में मानदेय से जो पैसा कटौती किया जाता है, उसका अभी तक पासबुक न मिलने पर नाराजगी व्यक्त की। विकास खंड के एपीओ अजीत सिंह के सामने पूरी बात को रखा गया कि अप्रैल 2021 से दो हज़ार दो सौ बारह रुपया प्रति महीना मिलने वाले मानदेय में से epf फंड में कटौती की जाती है, जबकि मानदेय सात हज़ार सात सौ अट्ठारह रुपया है। epf फंड कटने के बाद शेष पैसे से अपना परिवार का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा है, लेकिन epf धनराशि की अधिकृत जानकारी न होने से ग्राम रोजगार सेवकों में निराशा का माहौल है। उन्होंने मांग करते हुए कहा, अब तक जो भी पैसा epf फंड में से कटा है उसका पासबुक पर चढ़ाकर ग्राम रोजगार सेवकों को पासबुक दिया जाए। उपरोक्त समस्या को संज्ञान में लेते हुए हल करने की मांग की गई। अजीत सिंह ने कहा कि ग्राम रोजगार सेवकों की समस्या का समाधान उच्चाधिकारियों के संज्ञान में डाला जाएगा, जल्द ही उसका निपटारा किया जाएगा। संगठन के अध्यक्ष ओम प्रकाश यादव ने एपीओ से कहा कि ग्राम रोजगार सेवकों के सामने आर्थिक समस्याएं बार बार आती रहती हैं। epf फंड का पासबुक जल्द से जल्द सुलभ कराया जाए। इस बैठक में उपाध्यक्ष मनोज सिंह, कोषाध्यक्ष अजय कुमार, अजय सरोज, उमेश, संतोष यादव, दुर्गेश राय, प्रीति सिंह, अनीता गिरी सहित दर्जनों ग्राम रोजगार सेवक उपस्थित रहे।